अपनी संपूर जिन्दगी में याद रखना सब्तम दिवस का चैप्टर कि आहार की सुद्धी बहुत जरूरी है हमें परमात्मा ने वो विवस्ताई नहीं दी कि हम गंदा भोजन खावें हमें इश्र ने सुद्ध व्रत्ती के विवस्ता दी है इसलिए मेरे पागलो जितने भी यहां बैटे आज की कथा में आज ही कथा से प्रण लेकर जाना आहार की सुद्धी रखना भूल कर भी कोई गंदा भोजन मत करना हम आप से पूछें आपका कोई हाथ काटे तो कैसा लगेगा अच्छा लगेगा या बुरा बुरा लगेगा ना अच्छा कोई आपकी अंगली काटे हो बड़ी हाण नमक मिर्चा डाले कटी हो यंगली पर कैसा लगेगा बोलो ना अच्छा लगेगा आनन्दा आएगा क्या सरीर फड़़डाएगा की नहीं करन्ट लगेगा की नहीं हाँ जी अना जी तो जिन जीवों को हम काट करके खाते हैं उन पर क्या बीचती होगी विचार करो हम दूसरी बात आपसे पूछते हैं क्या तुम किसी को जीवित कर सकते हो क्या किसी मृतक व्यक्ति को जीवित कर सकते हो अगर आप मृतक व्यक्ति को जीवत नहीं कर सकते तो ये अधिकार तुम्हें किसने दिया कि जिन्दा व्यक्ति को मार दिया जाए अगर आप जीवत नहीं कर सकते ये छमता नहीं है तो मारने का अधिकार आपको किसने दिया है कौन ही आपको अधिकार दे कर गया जीवों को मारो जीवों की हिंसा करो जीवों को मार करके खाओ मेरे साथ हूँ किसी ने अधिकार नहीं दिया इसलिए आज की कथा में तुम गाठ बांद करके जाओ कि स्वपन में भी भूल कर भी किसी भी जीव की हिंसा मत करना सपन में भी भूल कर भी तुम किसी जीव की हिंसा मत करना जीव की हिंसा करोगे घाटा खाओगे आज नहीं तो कल खाओगे यह संसार करम पुरधान है लोट करके आता है आज जो तुमने किया है कल तुम्हें भोगना पड़ेगा तुम्हें लगता है ईसर नहीं देख रहा तुम्हें लगता है कोई नहीं देख रहा तुम्हें लगता है कि हम तो बहुत बंद कमरे में बंद परदे में काम कर रहे हैं हमें कोई नहीं देख रहा प्यारे तेरी भूल है वो ये तुम्हारी एक सटता है ये तुम्हारी अग्यांता है वो जो दुनिया को बना रखा जिसने वो सब कुछ हर पल देख रहा है वरना आप विचार करो लाखों करोड़ों लोग आज तक इस पृत्वी पर आये लाखों करोड़ों लोग इस पृत्वी से गए आज तक कोई भी पुलस्चो की भगवान ने नहीं बनाई है भगवान के द्वारा निर्मित पर आप देखेंगे कि लाखों करोड़ों लोग पृती दिन जाते हैं क्या एक भी बस तुई संसाल से लेकर जाते हैं कुछ लेकर जाते हैं कुछ भी लेकर नहीं जाते हैं जैसे आते हैं बैसे जाते हैं इससे सिद्ध होता है मेरे पागल मेरे साधू यो भगवान की लीला अदुवत है वो हर पल देख रहा है और देख रहा है तो जो किया है वो भोगना पड़ेगा भोगना पड़ेगा तो करन पर सावधानी आज से ही रखना प्रारंब करतो गिरुधर कहते है बिना विचारे जो करे सो पाँचिये पचीताई काम विगाडे आपनों जग में होते हसाँ जग में होते है जो बिना विचारे करता है वो भोगता है पच्चताता है एक दखती हमसे गह रहा है तो महराजी पीने से न तागत आ जाती है हमने का मतलब महराजी कोई बात बोल नहीं हो न तो साधारन न बोल पाओ तो थोड़ा सर ले लो फिर तागत देखो हमने का नक कटा थटरी के बरे इसका मतलब तु बुजदिल आद्मी है इसका मतलब तु बहुत कमजोर आद्मी है दूसरे के सहारे पर बोलता है बोलना ही है न तो अपने खुद के सहारे पर बोलना सीख और हमारे एक साधू हमको कहते थे जाम क्यों पीते हो जाम साम को पियोगे सुबह उतर जाएगी अरे मूर्ख लागहों का नाम पीकर तो देख जिंदगी भर के लिए चड़ जाएगी नसा नास करता है बेवहार की सुद्धी में आहार में नसा जो पीना है न ये भी बड़ा घातक है बगवान ने तुम्हें पीने के लिए बहुत सी चीज़ें बनाई गंगा जल पीओ धूद पीओ दही पीओ लस्ची पीओ वही पीने से आनन्द आता है प्यारे तुम्हें लगता है कि हम पी लेते हैं तो सब भूल जाते हैं ये ब्रह्म है तुम्हारा नसा नास करता है नसा तुम्हें जिंदिगी के सब रस्ते को बंद कर देता है तुम्हें पीना ही है तो भगवान का नाम पीकर के आंगे बढ़ना प्रारंब करो नसा से हमें याद आया, एक बार हमारे आचारी जी ने भांग खाई, बुरंदावन में, कब की बात है, एक बार हमारे आचारी जी ने भांग खाई, ये भांग खाकर चले, भांग, भांग जानते ना, आरे बाबा, बाबा बन गई ये भांग खाकर, इनको ऐसी भांग चड़ी भाईया कि ये परिक्मा देने जब गोबर दिन जी की गए तो हम भी साथ में तो राद का समय तो साब कीर्टन करते रादे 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 लेकर जी तो हो गए आदे आदे भांग के चक्कर में जहां जो मिले महाराज कोई मंदिर दिखी जाए तुरंत प्रणाम तुरंत पाओं पड़े मंदिर का एक जगे तो सुलब सोचा लेगो ही अरे भगवान अब भांग चड़ गई इनको इतनी ते चड़ गई रोहेट जी को आचार जी को कि जतीपुरा निकले परिक्मा में जैसी जतीपुरा निकले तो इन्होंने प्रणाम किया जै हो गव माता सिर रख कर पीछे की तरफ और हमसे बोले महाराज जी जरा देखो देखो कितनी काली स्यामागाए हमने का देखना चाहिए स्यामागाए रात का समय हम जैसे ही मुड़कर आए जब हमने गवर से देखा हरे हमने का जयामागाए नो ही बैजिया है तुम स्यामागाए बना बैजिया है ये बैजिया भांग इतनी विचित नसा इतना विचित्र होता है कुछ का कुछ दरशन करवाता है नसा करना ही है आपको तो जिन्दगी में लक्ष पाने का नसा करना शुरू कर दो आपका नसा बहुत अच्छा होगा नसा करना ही है तो परमात्मा को पाने का नसा प्रारंब कर दो प्यारे प्रभू को पाने का नसा जिस दिन शुरू कर दोगे उस दिन आपकी जिंदगी में चार चांद लग चाहेंगे महराज किसी ने पी है हाँ भगवान नाम की भी पी गुरु नानक देवुजए एक व्यक्ती ने पूचा बाबा तुमारी आँके एकदम लाल रहती है तुम भी पीते हो क्या आँके एकदम भरी रहती है हम तो रोज पीते हैं बाबा तुम भी पीते हो क्या बाबा ने का भगया हम पीते हैं लेकर दूसरी रूप वाली तुम पीते हो यह मदिरा तो बोले आप कौन पीते हैं कौन सी पीते हैं तो नानक देवुजी ने बड़ा प्यारा जबाब दिया, बुले भाईया, तुम जो नसा करते हो, उससे नास होगा, हम गोविंद नाम की पीते हैं, जिससे कभी नास नहीं होता है, अच्छा किसी ने पिया है, हाँ, महलों में पड़ी, बन के जोगन चली, मीरा रानी दिवानी कहाने लगी, ऐसी लागी लगन, मीरा हो गई मगन, मीरा हो गई मगन, मीरा हो गई, ऐसी लागी लगन, मीरा हो गई मगन, वो तो गली गली हरी गुन गाने लगी ऐसी लागी लगन लागी लागी ले लगन मेरा भाई को नसा चड़ा भगवान के नाम का लेकिन ऐसा चड़ा कि संसार का कोई भी पेपदार्त पीने की आब सकता नहीं रही गोविन्द नाम पीकर के ही मेरा भाई ने गोविन्द को पा लिया बुलो सीतारा हम आप भी प्रभू का नाम पीकर के प्रभू को पा सकते हैं